लोकलाश मैर्विन सर आज आपको क्लास एर्थ नाइन्थ के अंतरगत पुनर जागरन के तहट अमेरिकी क्रांति के बारे में बताएंगे अमेरिकी क्रांति अठार्वी सताब्दी के पुर्वाद में अमेरिक्या ग्रेट बिर्टेन के आधीन एक उपनवेश था यानि अमेरिका पर भी ग्रेट बिर्टेन ने अठार्वी सताब्दी पर अपना सासन इस्थापित कर लिया था वहां कि अमेरिका के जो मूल निवासी हैं और रेड इंडियन कहा जाते थे अमेरिका में बिर्टिस ओपनुवेशिक सामराज की न्यू जैम्स प्रथम के सासनकाल में रखे गए थी उसी समय अमेरिका की खोच क्रिश्टोफर कोलंबस के द्वारा किया गया जिसका नाम नई दुनिया रखा गया अमेरिका के नाम इटली के नाविक अमेरिगो वेश पुसी के नाम पर पड़ा था जो इटली का निवासे था अमेरिका को स्वतंतरता शंग्राम चार जुलाई 1776 को आरंभ हुआ था सबसे मोस्ट प्रस्ण है यहाँ पर कि अमेरिका का स्वतंतरता शंग्राम का प्रारम हुआ चार जुलाई 1776 को उस समय अमेरिका स्वतंतरता शंग्राम का जो नायक था वह जार्ज वासिगटन था यहीं प्रथम स्वतंतरता नायक जार्ज वासिगटन था अमेरिकिया क्रांती का तत्कालिन कारण बोस्टन टी पार्टी था यानि अमेरिका में जो क्रांती हुई उसका सबसे प्रमुख जो कारण हुआ वो बोस्टन टी पार्टी यह बोश्टन नामक बंदरगा है देखते हैं कि बोश्टन टी पार्टी की घटना 16 सितंबर 1713 इसबी में शेमूल एडम्स के नेतरत में हुई थी जिसमें इस्ट इंडिया कमपनी के जहाजों से चाय की 340 पेटियां समुद्र में फैक दी गई थी अर्थात एक बोश्टन बंदरगा पर ये घटना घटित हुई थी इस कारण इसे बोश्टन टी पार्टी के नाम से जाना जाता है इसके साथ साथ आगे हम देखेंगे अमेरिका के अंतरगत बिश्व में पर्थम गड़ तंतरिये सरकार की स्थापना अमेरिका में कही गई थ गड़ तंतर की जननी के नाम से जाना जाता है अमेरिकी करान्तिको मार्च 1769 में सरकार की गई और परथम राश्टपती जाज वासी गंतन को बनाया गया यहींनि अमेरिका का परथम राश्टपत जो वना उसका नाम थान पर्जात अंत्रवा धर्म निर्पेच राज्यों की स्थापना सर्प्रथम अमेरिकां में किया थी धर्म निर्पेच राज्य सथापित करने वाला जो प्रथम देश बना था वह आपका अमेरिका बिश्व में सरप्रथम लिखित समिधान 1789 इसबी में सेक्तुराज अमेरिका में लागू किया गया प्रतनिधित्तु नहीं तो कर नहीं का नारा भी अमेरिका स्वतंतरता संगराम के दोरान अमेरिका वासियों ने दिया था कहने का तात पर ये है कि अमेरिका में शासन के दोरान लोगों को सरकार के अंतरगत प्रतनिध्तु नहीं दिया जाता था और उसके मौलिक अधिकारों की घोस्रा करने वाला अमेरिका का प्रथम देश बना, यानि मनुष्यों में जो समानता होनी चाहिए, ये सभी मनुष्य समान है, ऐसा मौलिक अधिकार की घोस्रा करने वाला प्रथम देश अमेरिका बना था, अमेरिका में दास प्रथा, ये सब वहां की सबसे प्रमुक समस्या थी जिसके अंतरगत सोशर किया जाता था दासपर्था तो दासपर्था के अंध को 1808 हिस्वी में अवेद घोसित किया गया और 1860 हिस्वी में अमेरिका के राष्ट्रपती अबराहम लिंकन बने थे यानि दासपर्था को शमाप्त करने वाला जो व्यक्ति था वो अबराहम लिंकन थे इन्होंने क्या किया था अमेरिका में दासपर्था का उन्मूलन 1963 इस्वी में किया था थेंक्यू क्लास